राजस्थान मुख्यमंत्री bhajanlalsharma और बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष cpjoshi आज उदयपुर के भुवाना स्थित ओपेरा गार्डन में आयोजित लोकसभा कार्यकर्ता क्लस्टर बैठक में शामिल हुए। उन्होंने बीजेपी पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं के साथ संवाद कर लोकसभा चुनाव के आगामी कार्यक्रमों व कार्य योजनाओं को लेकर चर्चा की। इस बैठक में उदयपुर, चित्तौड़गढ़ और बवाड़ा डूंगरपुर लोकसभा में कार्यकर्ताएं उपस्थित हुए। cpjoshi ने कार्यकर्ताओं में जोश भरते हुए कहा कि लोकसभा व विधानसभा की प्रबंधन समिति कोर टीम बन चुकी है। लोकसभा के कार्यकाल भी खुल गए हैं। अब नामांकन से लेकर चुनाव और मतगणना तक के लिए कार्य योजना बनाकर अपनी भूमिका तय करनी है। तेज गति से काम करना है। हर बूथ पर एक एक घर तक पहुंचकर बीजेपी के पक्ष में मतदान करवाना है और अपने बूथ पर रिकॉर्ड मतों से बीजेपी को जीत दिलवानी है। जोशी ने कहा कि जिन लोगों ने 50 साल तक देश पर शासन किया और दोहन किया, जनता को सिर्फ नारे और वादे दिए, काम कुछ नहीं किया, लेकिन देश के प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी ने 10 साल में मां भारती का वैभव बढ़ाने के साथ ही ऐतिहासिक काम किए हैं। आज पूरा विश्व भारत की तरफ देखता है। देश में ऐसा कोई व्यक्ति नहीं बचा जो मोदी सरकार की लाभार्थी योजना से ना जुड़ा हो। देश की जनता को पीएम नरेन्द्र मोदी पर अटूट विश्वास है। यह विश्वास इसलिए आया क्योंकि नरेन्द्र मोदी ने प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री रहते हुए देश का परिवार माना, अपना प्रत्येक क्षण देश को समर्पित कर काम किया। इसलिए इन 10 वर्षों में भारत का नाम बढ़ा। सोलर ऊर्जा, योग और मोबाइल उत्पादन सहित अनेक क्षेत्रों में भारत दुनिया का नेतृत्व करने लगा है। अब रक्षा उत्पादों का भारत आयात ही नहीं, निर्यात भी कर रहा है। डेयरी उत्पादों और कृषि उत्पादों में भारत शीर्ष 5 देशों में पहुंच गया है। Janta Darbar News में फिलहाल के लिए इतना ही।